आप सभी का स्वागत है आज हम यहाँ पर डिसकस कर रहे हैं पेपर फर्स्ट अप्रस्ट, बालिकुलर, बालोजी और बालोजी और आज बालोजी थीक है और आज गा हमारा topic है unit second से और हमारा topic है triple code या genetic codon, क्या चीज है यह, तो simple way में कहें, तो proteins के लिए हम कह सकते हैं कि proteins हमारी body के लिए या body की सरचना के लिए, या तक ही सरचना है नहीं, हम कारियात्मक भी बात करें, तो हमारे सजीव सरीर की क्रियात्मक वे सरचनात्मक एकाई जो है, वो क्या आ रही है protein, ठीक है एक चीज, दूसरी तरफ अगर अपन protein के चलें, तो proteins लगबग 20 amino acids के संगठन या polypeptide chain द्वारा बने हैं, तो वहीं अगर अपन बात करें, आनवान से मदेल की जेनेटिक पार्ट क्या है, डी एने, और ये डी एने बना हुआ है मात्र चार, नाइट्रोजनी बेस, एडेनीन, फैमीन, सुस्टोसीन, एन गुएनिन, ठीक है, तो ऐसे में ये जेनेटिक इन्फोर्मेशन जो है, क्यो क्योंकि प्रोटीन सबसे ज्यादा इसेंसियल है, अमाइन वैसिट से बना हुआ है, हमारे सरीर की सरचनात्मक और क्रियात्मक की काई है, परन्तु प्रोटीन का संसलेशन जो है, वो प्रोटीन नहीं कर सकते, या अपने आप इनका संसलेशन नहीं होता है, दूसरा इनका सं सब्सक्ता अनुसार और प्रोटीन संसलेशन साइट पर ही होता है ठीक है ऐसा नहीं है कि बाहर से हमने बोजन के रूप में कोई प्रोटीन लिया वही प्रोटीन काम में आ रहा है नहीं डारेक्ट प्रोटीन बहुत कम है जो काम में आते हैं प्रोटीन जो हैं डिग्रेड हो जाते हैं इन अमाइंडों एसेड्स और उनका वापिस संस्लेशन या संगठन होता है ठीक है और उसके बाद वो पॉलिपेप्राइट चेंड बनाते हैं वही प्रोटीन जो है सरचना अथ्वा कार्य के रूप में प्रियुक्त होता है सरजीव कोशी काओं में तो हम कह सकते हैं सजीव के समस्त जीवन चकर के उपापाचे क्रिया हैं जितनी भी हैं वो सारे सारी कंट्रोल होती है बाई प्रोटीन्स समस्त सरचना अत्मग जो यूनिट्स हैं वो भी किससे बनी है बाई प्रोटीन्स तो प्रोटीन्स ही वो आनुवानसिक सूचना है जिन Unidirectional Flow Of Genetic Information Genetic Unidirectional Flow of Genetic Information तो इसके लिए अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम कह सकते हैं आनुवानसिक सूचनाओं का जो प्रवा है एक दिशिय अर्थात आनुवानसिक सूचनाओं है DNA के उपर है हमें नहीं मालूम हम क्यावले कह रहा है कि DNA है DNA के एक हम बात करें तो DNA बना हुआ किसे एडिनीन, फाइमीन, सिस्टोसीन एन गवानिन के क्रम से एक निशित क्रम है क्लियर है ये DNA जो है वो कॉपी होता है किसमें DNA के रूप में बाई रैप्लिकेशन DNA से बाई ट्रांस्क्रिप्शन क्या बनता है MRNA तो यहाँ एक सिंपल एक्जाम्पल अगर हम लें तो ये हो गया एडेनीन, थाइमीन, सिस्टोसीन, गुएनीन, एडेनीन, थाइमीन माल लेते हैं फाइव प्राइम, टू थ्री प्राइम और ये DNA का दूसरा रज्जू है जो की हो गया क्या थाइमीन, एडेनीन, गुएनीन, सिस्टोसीन, थाइमीन और एडेनीन by transcription दोनों में से एक तो इसमें इसको हम कह देते हैं sense strand और इसको हम बोल देते हैं anti sense strand तो ये coding में भाग नहीं लेगा केवल transcription किसका होगा इसका तो इसके transcription के फल्सरूप ये रहा that is 5 इसको change करते हैं 3 prime to 5 prime यह होगा 3 prime to 5 prime तो ये 3 prime that is adenine, thymine, cytosine, guanine, adenine and thymine 5 prime तो ये code करेगा एक mRNA को that process is non-ex transcription और ये 3 से 5 की तरफ code करेगा तो ये बनेगा adenine, thymine की स्थान पर कोण आएगा uracil, adenine, guanine, cytosine, uracil and adenine ये code होगा हमारे 5 prime to 3 prime that is mRNA ठीक है तो इन सारी चीजों में अगर आप धंक से देखे genetic information के प्रवाब में तो इन code उनको देख लीजए यहाँ uracil की जगे क्या है thymine, बाकी adenine, guanine, cytosine, thymine के स्थान पर वापिज uracil और adenine, इसका मतलब dna के sense strand, जिसकी हम coding कर रहे हैं by transcription उस coding में जो क्रम है amino acids का जो की हमें अभी नहीं पता नहीं समझ में आ रहा, केवल हमको ये पता है कि वो adenine, thymine, cytosine, guanine का कोई क्रम है हम को ये भी नहीं पता को एक निश्चित क्रम है हम तो ये मान रहे हैं कि dna की संखलाम जो है उसमें nucleotides है, adenine, cytosine, guanine और क्या बोलते है thymine, ये clear हो गया, तो ऐसे में ये जो sense strand है, ये नहीं antisense नहीं, sense strand जो है वो by transcription एक नई सरचना को पूड कर रहा है, जिसको हम बोल रहे है MRN और जब हम इस MRN को देखते हैं, तो ये MRN उस dna के antisense strand के बिलकुल समान है सेम उसकी copy है ये तो हम इसको क्या बोल देते हैं पूरक, complimentary इसका मतलब dna के एक रजू, जिसका transcription हो रहा है एक dna का वह रजू, जिसका transcription हो रहा है, उसका antisense dna और MRN का रजू, सेम होता है, अर्था dna का MRN उसका complimentary होता है dna के उपर जो सरचना, सूचना है या जो nitrogen करम है उसका complimentary कोन होता है MRN, अब MRN के उपर reaction होती है transformation और ये जो transformation है ओ, सारी, translation अनुवादन ये जो अनुवादन की प्रिक्रिया है, इसमें इस MRN के in codons को पढ़ा जाता है, हमें अभी भी नहीं पता कि ये codons क्या होते है और ये क्या होते हैं, लेकिन यहां पे इन codons को पढ़ा जाता है एक विसिस्ट TRNA के दुआरा और उन codons को पढ़कर TRNA जो है, वो एक appropriate या essential amino acid को carry करके लाता है, ठीक है वहां पे कुछ enzymatic reactions होती हैं, बहुत सारे translation factors होते हैं, वो उन amino acids के बीच में polypeptide linkage बना कर उसकी एक polypeptide chain बना देते हैं और वही polypeptide chain जो है वो develop होती है या process होती है किसमे एक mature protein में और वो protein जो है वो सरचना की रूप में या कार्या की रूप में, functional या structural unit की रूप में प् polypeptide, that is polypeptide इसको हम बोलते हैं protein तो यह हमारा final product तयार हो गया, तो इन सारी चीजों से हम एक simple definition निकाल सकते हैं कि आनिवानसिक सूचना के प्रवाह में DNA nitrogenी शारों के विसिस्ट क्रम से बना हुआ है और transcription दुआरा वह है अपने उन विसिस्ट क्रम को किस में कॉपी करता है mRNA के रूप में कॉपी करता है जो की उस DNA रज्जों का complimentary sequence होती है वह है mRNA के जो विसिस्ट अनुकरम से हैं वो क्या करते हैं एक निस्चित अमाइनो एसिड की polypeptide संखला या protein का संसलेशन करते हैं और protein का इन nitrogenी अनुकरम या शार अनुकरम का protein में रुपांतरन उन विसिस रचनाओं को पढ़ना these are genetic codes ठीक है इन्हें हम रसाइनिक या genetic codes कह सकते हैं अर्थात अभी तत हम कह रहे थे कि इनका क्रम हमें मालूम नहीं है इसका मतलब एक निस्चित प्रकार के protein की polypeptide संखला सद्यों क्या होती है समान होती है उसमें कभी कोई variation नहीं होता इसका मतलब mRNA के उपर और mRNA से DNA के उपर सूचनाओं या nitrogenी शारों का एक निस्चित क्रम होता है ठीक है और उन क्रम को पढ़के ही polypeptide संखला को बनाया जाता है इस वज़े से इन्हें बोला जाता है genetic codon और genetic codon के माध्यम से ही आनुवानसिक सूचना या protein की सरचना को क्या किया जाता है अब आनुवानसिक सूचना कोड हो गई amino acids की रूप में polypeptides के रूप में अब इसके बाद सबसे बड़ी चीज यह हमें ग्यात है कि protein जो है वो 20 है ठीक है और DNA जो है वो मात्र कितने है चार तो ऐसे में सबसे पहले एक theorem आई या अगर हम scientist की बात करें तो उन्होंने इसके एक theorem दी कि जो DNA के nitrogen इशार है वो एक nitrogen इशार एक विसिस प्रकार के amino acid को code करता है अगर हम इस theorem के according चले तो एक nitrogen इशार जो है वो एक amino acid को code करेगा तो मात्र कितने amino acid code होंगे चार अभी भी हमारे पास मैं 16 बच गए एक चीज दूसरा अगर एक amino acid एक से ज़्यादा एक nucleotide एक से ज़्यादा amino acid को code करेगा तो भी सबसे बड़े संदे की चीज यह होती है कि कौन कौन से और इनके अंदर सूचना जो है वो fix कैसे रहेगी क्योंकि एक amino acid दुआरा मान लीजिए हम पांच amino acids को code करते हैं तो यह fixation कैसे होगा कि particular यही amino acid polypeptide chain में स्रंखला बद होगा ठीक है देन इसके बाद में आई डाइकोर्ड थोरी डाइकोर्ड की हम बात करें तो उन्होंने कहा कि दो दो amino acids sorry nitrogen शार दो दो nitrogen शार जो है वो मिलकर जोड़ा बनाते हैं तो दो का मतलब 4 multiply by 4 total होते हैं 16 code और 16 dichode sorry 16 dichodes और 16 dichodes में भी अगर अपन कहें तो अभी भी चार amino acids सेस बचते हैं ठीक है जो कि यहाँ पर degradation पोज कर सकते हैं या फिर place आपस में तो इस place से बचने के लिए then finally एक theorem आई जिसको सबसे पहले प्रतिवादित किया बाई गुमो उन्होंने एक बार में तीन amino acids फिर उल्टा हो गया नाइट्रोजनी बेस तीन नाइट्रोजनी बेस के जोड़े को क्रमागत रूप में दर्शाया ट्रिपलेट कोडोन त्री त्रिक कूट का मतलब कूट त्रिक का मतलब तीन तो सबसे पहले अगर अपन इसमें बात करें तो बाइ जॉर्ज गुमोव ने इसमें सबसे पहले प्रकास डाला लगबग 1954 और उनने इस परिकल्पना को दिया ठीक है और इस परिकल्पना में फिर सबसे पहले आये वाट्शर क्रिक लगबग 1961 ने ट्रिपलेट को इसको तो प्रति पादित की प्रति पादित और इन्होंने ट्रिपलेट खियोरी को सत्यापित किया किलियर है बागी और भी साइंटिस्ट के अभी इसमें नाम जुड़ेंगे तो यहाँ पर प्रति पादित की और उन्होंने कहा कि तीन जो नाइट्रोजन इशार है वो आपस में जोड़ा बना कर दो और योगया तीन चार चोग 16, 16, 64 लगबग तीन जो है वो नाइट्रोजन इशार मिलकर एक विशिस्ट कोड बनाते हैं और यह तीन के संयुगमन में ही होते हैं इसलिए उनका नाम दिया ट्रिपल कोड ठीक है और इस ट्रिपल कोडिंग की अगर हमाइटन बात करें तो यह एक तरीके से डबल कोड सी ज़्यादा सथीक थे यहाँ पर हमारे पास में कोडिंग्स जदा हैं अमाइनो एसिड्स की तुलना में तो आसानी से हम क्या कर सकते थे 20 अमाइनो एसिड्स को कोड कर सकते हैं इसी चीज़ को आगे निरेनबर्ग ठीक है खुराना काफी सारे नाम इसमें आजाते हैं हो ले लगबग 1964 1964 ने स्वतनत्र रूप से ट्रिपल कोड की सरचना को समझाया और ट्रिपल कोड की व्यवस्ता या जो थियोरम थी उसको क्या किया सत्यापित किया और इस पर सबसे बड़ी जो मोहर लगी एक तरीके से समझने पे वो थी बाई निरेनबर्ग निरेनबर्ग एंड मथाई वो है 1964 इन्हों ने पहली बार आल्दे भिशल MRNA पर ट्रिपल कूट या कोडोन दुवारा प्रोटीन सिंतेसिस में सफलता प्राप्त की या किया ठीक है जिसके बाद ट्रिपल कोडोन जो है उसको ज्यादा समवेता मिली यही अगर अपन एक चीज और देखें तो अगर अपन इसमें और आगे बढ़े तो इसमें थियोरी आई टेट्रा कोडोन की तो देट इस फोर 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 और फोर तो 64 मल्टिप्लाइ बाइ फोर का मतलग है दो सो चपन यह अपने आप में बहुत ज़्यादा थे हमारी प्राकर्तिक एक तरीके से अमाइनो एसेड्स की संक्या से बहुत ज़्यादा इसलिए सबसे ज़्यादा माने ता किसको मिली ट्रिपल कोडोन को चार द्वारा एक बार ट्रिपल कोडोन को समझ लेते हैं ठीके हमारी ले काफी जी हो जाएगा उससे पहले हम यहाँ पर समझ लेते हैं अमाइनो एसेड्स 20 अमाइनो एसेड्स ता कि काफी आसन हो जाएगा इसे समझना क्रम से लिख लेते हैं ता कि याद करने में दिक्कत नहीं हो एलेनिन ठीक है एलेनिन के बाद एसपरजीन एसपार्टेक एसेड्स एसपरजीन यह एसपरजीन की जगे इसको आर्जिनिन सेस्टेन एस्टेन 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 के बाद isoleucine, leucine, ठीक है, then lysine, methionine, methionine के बाद phalin, philine, alanine, ठीक है, then proline, serine, threonine, tryptophan, tyrosine, valenine, ठीक है, फोड़ी सी जगे कम रहे गई, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरे, चौदे, पंदरे, सोले, सत्रे, अठारे, उन्नेश, और यह हो गया, बीस, ठीक है, ठीक है, ठायरोनिन, वो थ्रियोनिन, ट्रिप्टोफेन, ठीक है, ठायरोसीन, ठीक है, ठायरोसीन, एंड वैलेनिन, इनके आनवान सी कोडोन्स, एड कर देते हैं, मतलब आनवान सी कोडोन नहीं, इनकी short forms, ताकि समझने में आशा नहीं हो, ठीक है, आरजिनिन, ए-आ-जी, ए-ए-स-P, ए-ए-स-N, ए-स-P, ए-स-N, ए-स-P, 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 ए-स-P leucine LEU, lysine LYS, methionine MET, feline LNPHE, proline PRO, serine SER, threonine THR, tryptophan TRP, tyrosine TYR, valinine VAL. ठीक है, मैंने इसके सामने लिख दिया है, इसको आप चेक कर लीजिए, ठीक है, अब इसे चार्ट के रूप में समझते हैं, कहिसे वकों के प्रेफाइं, बार्ट के रूप अर और में समझते हैं, अब प्रेफाइं!! झाल पहाईने प्टार, भीज़ कि अ भीज़ी घंच हो प्राप जोची अगरा हैं कि अपार घंच झाल भीज़ आप पार्व लाओ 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 में। कर लेते हैं इतना बड़ा बनाएंगे तो जग्या नहीं बचेगे कर लेते हैं। क Gör Yazan बड़ा कर लेते हो। शकर बोर्ड के समाना में चार ब्लॉक्स बनाने हैं क्योंकि चार वो तीन डिरेक्शन्स में हम एड़ करेंगे पहला ब्लॉक यह फिर्स लेटर है यह फिर्स लेटर है यह फिर्स लेटर है यह यू ची ए जी ठीक है यह हो गया लेटर या कोड क्या हम बात करें लेटर सेकंड लेटर सेकंड यू सी ए जी यह हो गया लेटर थर्ड लेटर थर्ड है यह ठीक है और यह किस तरीके से चलेगा यह चलेगा लाइन वाइज यह हो गया एक दो तीन चार एक दो तीन चार ठीक है यह लाइन रेड से की देते हैं ताकि दिक्कत नहीं होगी यह लाइन चार झाल यह लाइन चे हैं यह लाइन अनार आएन प्र राइन यह लैज हो गवंदाद झाल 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 Yes, letter लखिए U, C, A, G U, C, A, G U, C, A, G U, C, A, G Clear है? यह हमारा triple code on का chart जो है complete हो गया लिखना start करें first letter first letter कौन साएगा इस कूरे ब्लॉक में U, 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 U इसमें first letter कौन साएगा? C, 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 C इसमें first letter A A, A, A इसमें